Hello friend, स्वागत है आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल easemyinvestment में। network 18, TV 18 दोनों ही शेयर में आज भारी वॉल्यूम के साथ 20% का लोअर सर्किट लगा है। फ्रेंड्स, जिस तरह की डील कल अनाउंस हुई थी, ऐसा लग रहा था कि स्टॉक जो है थोड़ा तेज़ी के साथ खुल सकते हैं, पर उसके अपोजिट स्टॉक सुबह जब खुले उसके बाद एक बड़ी गिरावट आई स्टॉक में और लगभग बावन वीक के हाई के आसपास से स्टॉक में भारी वॉल्यूम के साथ करेक्शन आई और दोनों ही स्टॉक लोअर सर्किट के आसपास जाके बंद हुए। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो हम डिटेल में इस डील के बारे में बात करेंगे, क्या निगेटिव फैक्टर्स मार्केट डील में देख रहा है जिसकी वजह से इतनी भारी बिकवाली आई है, क्या अभी खरीदने का कोई मौका है या अवॉइड करें। फ्रेंड्स, कमिंग संडे को फर्स्ट मई 2022 को हमने एक Basics of Stock Market का एक लाइव एक घंटे का ऑनलाइन सेशन रखा है। जो भी सेशन अटेंड करना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक आपके लिए डाल दिया गया है, वहां पर आप अपनी डिटेल फिल कर सकते हैं। सेशन फ्री ऑफ कॉस्ट है और 15 मिनट का क्यू एंड ए सेशन होगा जहां पर आपकी क्वेरीज का हम आंसर करेंगे। फ्रेंड्स, वेडनेसडे को ये न्यूज़ आई थी कि जो है रिलायंस और viacom 18 में एक स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप हो रही है Bodhi Tree Systems के साथ में, जिसका ऑन करते हैं उदय शंकर और जेम्स। उदय शंकर जो है पहले डिज्नी हॉटस्टार के हेड रहे हैं और ये जो है जो एंटिटी बनेगी ये largest TV and digital streaming company होगी इंडिया की। पहली नज़र में जो डील है वो काफ़ी अट्रैक्टिव लगती है। साढ़े तेरह हज़ार हज़ार करोड़ के आसपास जो है Bodhi Tree Systems इन्वेस्ट करेगा और 1645 करोड़ रुपए एडिशनल जो है रिलायंस इन्वेस्ट करेगा। तो पहले नज़र में लगता है कि तेरह तैंतीस हज़ार करोड़ के आसपास की वैल्यूएशन viacom 18 को मिली है, जिसमें इक्यावन परसेंट की होल्डिंग जो है रिलायंस रखता है। जियो सिनेमा जो रिलायंस की ओटीटी ऐप है वो भी इसमें ट्रांसफ़र हो जाएगी और एक ये नया स्ट्रक्चर बन जाएगा। अब यहाँ पर क्या ऐसा चीज़ है जो इन्वेस्टर्स को हर्ट कर रहा है? फ्रेंड्स, सबसे पहली बात तो ये है जो जियो है उसकी जो वैल्यूएशन है वो अभी जो है डिसाइड नहीं हुई है कि इस वैल्यूएशन पे जियो ट्रांसफ़र होने वाला है और वहाँ पर जो है इंडिपेंडेंट वैल्यूएशन जो है उसकी अभी लगाई जाएगी। सिटी और एचएसबीसी फाइनेंशियल एडवाइज़र हैं उसके लिए। दूसरी बात ये कि जो स्ट्रक्चर्ड एंटिटी बनेगी, जो नई एंटिटी बनेगी, उसमें जो है tv 18 का स्टेक कितना होगा, ये चीज़ मार्केट को क्लियरिटी नहीं है। वहाँ पर मार्केट को ये चीज़ लग रही है कि tv 18 का जो इक्विटी डाइल्यूशन है वो कितना हो सकता है, वहाँ स्टेक कितना होगा, उसकी फेयर वैल्यूएशन वहाँ पर क्या होगी, जिसकी वजह से एक बड़ी बिकवाली शेयर्स में देखने को मिल रही है। दूसरा रीज़न कहीं ना कहीं ये भी है कि दोनों ही शेयर्स काफ़ी भागे हुए थे, शायद मार्केट को कहीं ना कहीं डील का आइडिया था, जिसकी वजह से दोनों स्टॉक जो है 52 वीक हाई के आसपास चल रहे थे, जहां से एग्जैक्टली आज गिरावट देखने को मिली है। तो एक प्रॉफिट बुकिंग भी आई है और डील में ऐसा कुछ अट्रैक्टिव नहीं है और अनसर्टेनिटी है यहाँ पे। अभी स्ट्रक्चर्ड क्लियर नहीं है कि नई एंटिटी में tv 18 की स्टेक कितनी होगी। रिलायंस जो है TV 18 में जो नई एंटिटी बनेगी इक्यावन परसेंट होल्डिंग उसकी रहेगी, पर उसमें TV 18 की स्टेक कितनी होगी डाइल्यूशन के बाद में, जियो की वैल्यूएशन क्या होगी, जो जियो सिनेमाज है, जियो सिनेमाज की वैल्यूएशन जितनी बड़ी होती है उतना ही TV 18 का स्टेक डाइल्यूट हो जाएगा 34,000 करोड़ की इस कंपनी में जो नई एंटिटी बनने वाली है। तो स्ट्रक्चर क्लियर नहीं है और स्टॉक काफ़ी भागे हुए थे, जिसकी वजह से एक प्रॉफिट बुकिंग भी आई और एक भारी भरकम सेलिंग भी देखने को मिली है। बात आती है नेक्स्ट स्ट्रेटेजी क्या है फ्रेंड्स। पीछे हमने देखा था जी, जी एंटरटेनमेंट और सोनी का मर्जर अनाउंस हुआ था। यहाँ पर ये दूसरी एक काफ़ी बड़ी डिजिटल स्ट्रीमिंग जो है कंपनी, एंटरटेनमेंट कंपनी बनने जा रही है। तो ये सेक्टर कहीं ना कहीं कंसोलिडेशन से गुजर रहा है और जिस तरह से ओटीटी ऐप्स का, स्ट्रीमिंग ऐप्स का जो है कल्चर इंडिया में बन रहा है, स्मार्ट टीवी का कल्चर बन रहा है, ये ऑब्वियसली बिजनेस तो बहुत ग्रोइंग है। तो लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्ट्स तो मेरे को बहुत पॉजिटिव लगते हैं, पर क्योंकि स्टॉक भागे हुए हैं और जिस तरह की करेक्शन आई आज आई है, हो सकता है थोड़ी बहुत करेक्शन, मुझे नहीं लगता कि कोई बहुत बड़ी करेक्शन कल देखने को मिलेगी, ये कल भी लोअर सर्किट लगेगा, थोड़ा बहुत जो है करेक्शन के साथ कल खुल सकता है। मेरा मानना है एक तो या तो आप वेट कर लीजिए जब तक क्लियरिटी आ जाए कि जियो की वैल्यूएशन किस वैल्यूएशन पे जियो सिनेमास ट्रांसफ़र हो रहा है और कितना डाइल्यूशन वहाँ पर होगा जो नई एंटिटी बनेगी, या फिर जो खरीदना चाहते हैं वो लॉन्ग टर्म के हिसाब से एसआईपी मोड में एक्यूमुलेट करें, छोटी छोटी क्वांटिटी खरीदें, जितनी करेक्शन आए वहाँ पे एक्यूमुलेट करें। स्टॉक भागे हुए हैं, मौका आपको मिलेगा, स्ट्रक्चर सामने आ चुका है, कुछ भी बहुत पॉजिटिव सरप्राइज आने की उम्मीद नहीं है कि एकाएक कोई बहुत बड़ी तेजी आ जाएगी और आपको जो है यहाँ पे जो है फोमो फील करने की ज़रूरत है कि फियर ऑफ मिसिंग आउट की हम रह जाएंगे, मुझे ऐसा कुछ भी नहीं लगता है। तो यहाँ पे अगर खरीदना है तो लॉन्ग टर्म का व्यू बना के, जो कि लगभग जो है टू इयर्स थ्री इयर्स की मैं बात कर रहा हूँ, आप छोटे छोटे क्वांटिटी में खरीद लीजिए, एक बार वेट कर लीजिए क्लैरिटी आने के लिए कि किस वैल्यूएशन पे जियो सिनेमा ट्रांसफर होने वाला है, TV 18 की स्टेक कितनी रहेगी नई एंटिटी में, पूरा स्ट्रक्चर क्या होगा। तब तक मुझे लगता है थोड़ी करेक्शन देखने को मिल सकती है, बड़ी करेक्शन आने की उम्मीद नहीं है, दो चार परसेंट हो सकता है यहाँ से और करेक्शन हो या मार्केट के मूड माहौल के साथ स्टॉक थोड़ा परफॉर्म करने की कोशिश करे। मुझे लगता है जब तक और क्लियरिटी नहीं आती स्टॉक थोड़ा रेंज में ही ट्रेड करेंगे और जहां पर आपको थोड़े नीचे के लेवल पर खरीदारी करने के पूरे मौके मिलने चाहिए। फर्दर आपकी कोई भी क्वेरी इस वीडियो को लेकर हो, feel free to ask me in the comment section. Video पसंद आई है लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, आपके अपने यूट्यूब चैनल easemyinvestment को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.